हे गाइस तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप Realme Nrzo 50 Pro में एप्स को हाइड और लॉग कैसे कर सकते हैं तो चले विडियो स्टार्ट करते हैं guys सबसे पहले आपको settings में चले जाना है settings में जाने के बाद guys आपको privacy में चले जाना है privacy में जाने के बाद guys आपको option देखने को मिलेगा यहाँ पर hide apps का hide apps पर आपको click कर देना है click करने के बाद guys यहाँ पर यहाँ आपको बोल ला है set up privacy password first तो आपको settings पर click कर देना है Settings पर click करने के बाद guys यहाँ पर आपको अपना privacy password set कर लेना है privacy password set करने के बाद guys यहाँ पर recovery information के एक option आएगा तो यहाँ पर आपको security question set कर लेना है security question का जो भी आप answer देते हैं उसको आपको याद रखना है ताकि अगर आप future में कभी privacy password भूल जाते हैं तो इसको guys इसकी मदद से आप recover कर पाएंगे तो यहाँ पर security question चाहें कुछ भी हो पर आपको अपना answer याद रहना चाहिए ऐसा answer डाल देंगे आपको इसके बाद नीचे आपको set a recovery email का option भी देखने को मिल जाएगा मैं guys suggest करूँगा कि आप recovery email भी जरूर डाल ले ताकि अगर आप answer भूल जाते हैं तो recovery email के थूर आप password को reset कर पाएंगे अगर future में आप privacy password भूल जाते हैं तो इसको भी आप जरूर add कर लें उसके बाद guys आपको done पर click कर देना है क्लिक करने के बाद guys यहाँ पर आपको सारी apps देखने को मिल जाएंगी जिस app को भी आप hide करना चाहते हैं उसको select करना है जैसे guys आप किसी app पर click करेंगे तो set access code का एक message आएगा तो आपको settings पर click कर देना है क्लिक करने के बाद guys यहाँ पर आपको अपना access code set कर लेना है access code has से start होगा और has से ही कतम होगा access code set करने के बाद guys यहाँ पर यह message सो कर रहा है enter your access code on the dial pad to access hidden apps यानि कि इन apps को access करने के लिए आपको dial pad पर अपना access code डालना पड़ेगा और वो app आपकी open हो जाएंगी यहाँ पर कुछ सेकंड का आपको wait करना है और done पर click कर देना है done पर click करने के बाद guys एप select कर लेनी है जो भी आप hide करना चाहते है उसके बाद guys आपको home screen पर आ जाना है and guys आप देख सकते हैं वो app आपको देखने को नहीं मिलेंगी आपकी home screen पर जो अवी आपने hide की थी उनको access करने के लिए guys आपको dial pad पर जाना है यहाँ पर आपको अपना access code एंटर करना है access code एंटर करने के बाद guys आप देख सकते हैं वो app आपकी open हो जाएंगी जो अभी आपने hide की थी and guys यहाँ से आप उनको direct access कर पाएंगी तो इस तरह से guys आप apps को hide और unhide कर सकते हैं तो I hope guys आपको video पसंद आया होगा अकर पसंद आया तो please video को like कर देना और दोस्तों के साथ share कर देना मैं मिलता हूँ आपको next video में तब तक के लिए keep smiling झाल को आपको पसंद आया होगा